कि बहुत हुई जुमलों की मार 2024 में बदल दो ये सरकार। नरेंद्र MODI के क्या शब्द हैं? भाजपा वालों के क्या शब्द है? ये देश रहे चाहे मिट जाए, ये जनता रहे चाहे मिट जाए, मैं रहना चाहूँ। चाहे विधायक खरीदने पड़े, चाहे सांसद खरीदने पड़े, चाहे हमें संसद का गला घोटना पड़े, चाहे संसद म्यूट कर देनी पड़े, देश की आवाज़ बंद कर देनी पड़े, मेरी सत्ता कायम रहे, मेरी कुर्सी कायम रहे। मणिपुर जलता रहा। प्रधानमंत्री के मुँह से मणिपुर का माँ तक निकला। कितनी बार गए मणिपुर? क्या किया मणिपुर के लिए आपने? लेकिन जिस दिन आपने इस देश की पंचायत जिसमें इस देश के भविष्य की दिशा और दशा तय होती है, जिस दिन आपने उसका उद्घाटन किया, उसी दिन देश की सबसे होनहार बेटियों को तिरंगे के साथ अपने पाँव के नीचे कुचलने का काम किया। आप बोले उस पर कुछ? भारत के इतिहास में कोई भी ऐसा प्रधानमंत्री देखा हो जिसने लाल किले की प्राचीर पर खड़े होकर के चुनावी बुगुल फीका हो कि जो तानाशाह की राह पर चलता है, जो हिटलर शाही की राह पर चलता है, उसे कुछ दिखाई नहीं देता, वो अंधा हो जाता है, उसे सिर्फ मैं दिखाई देता है। जैसे कि वो लाल किले की प्राचीर पर खड़े होकर के कह रहे थे, मैं आऊँगा। आज प्रधानमंत्री जी से एक सवाल मैं पूछता हूं, आपका मुख्यमंत्री वहां का मैतेई समुदाय से आता है, मैतेई समुदाय का मुख्यमंत्री जिसकी वजह से वहां पर हिंसा भड़की, आपने मुख्य, मुख्यमंत्री से इस्तीफा मांगा? जिन लोगों ने महिलाओं के साथ बर्बरता की, जिसकी पुष्टि आपके मुख्यमंत्री ने की, डबल इंजन की सरकार में की, आपने उसके खिलाफ कोई एक्शन लिया? आप बात करते हैं कि मणिपुर में शांति बहाल हो गई, आप तो चाहते थे मणिपुर जले।
कह रहे हैं
अरे ये ड्रामा करना बंद कीजिए भाई।
नमस्कार, मैं ब्यूटी गिरी और आप देख रहे हैं JANHit AWAZ. अभी हमारे साथ मौजूद है गोपाल तिवारी, जो सरकार के ऊपर जो है बेबाकी से बोलते हैं, सरकार की जो भी कुरीतियां हैं उसको लेकर सरकार को घेरने का काम करते हैं। क्या कहेंगे, अभी जो है राहुल गांधी ने रामेश्वर जी को बुलाया, घर टेबल पर बिठाया, लेकिन कहा जा रहा है कि एक गरीब के साथ जो है राहुल गांधी राजनीति कर रहे हैं, उनके कॉलर में माइक लगाकर तब बात कर रहे हैं, वो किसी के साथ दया नहीं दिखा रहे हैं, वो राजनीति के राजनीतिक फ़ायदे को देखकर किसी को घर बुला रहे हैं और गरीब के साथ राजनीति कर रहे हैं।
देखिए, मैं कोई लांग लपेट की बात नहीं करूंगा इस समय। अगर रामेश्वर जैसे गरीब को घर बुलाकर, खाना खिलाकर, उसकी तकलीफ पूछकर, उसका दर्द पूछकर, अगर ये राजनीति है तो ऐसी राजनीति हिंदुस्तान के हर शख्स को करनी चाहिए। और ऐसी राजनीति के ऊपर अगर कोई सवाल उठाता है तो उसे शर्म आनी चाहिए, चाहे फिर इस देश का वो प्रधानमंत्री ही क्यों ना हो। आप सोचिए, एक ऐसा शख्स जब उसका कोई इंटरव्यू ले रहा था, एक शब्द के बाद रामेश्वर जी 20 सेकंड तक कुछ बोल नहीं पाए। शायद इस हिंदुस्तान में जिस शख्स ने उस वीडियो को देखा होगा, हर शख्स की आंखों में आंसू थे, हर शख्स की आंखों में। राहुल गांधी जी ने 48 घंटे का समय नहीं लगाया। 48 घंटे के बाद हमारा नेता, इस देश का जननायक आजादपुर मंडी में था, वो रामेश्वर जी को खोज रहा था, कहाँ है रामेश्वर जी, क्योंकि रामेश्वर जी एक जिंदा दिल इंसान है और वो सिर्फ आंसू रामेश्वर जी के नहीं थे, इस हिंदुस्तान के लाखों करोड़ लोग ऐसे जो रामेश्वर जैसे ही हैं, जो अपने आंसुओं को पोंछ लेते हैं, शायद उनके आंसुओं को कोई देख नहीं पाता। उनके आंसुओं को खोजने के लिए राहुल गांधी पहुंचे थे आजादपुर मंडी, तमाम लोगों से मिले लेकिन रामेश्वर जी नहीं मिले। उसके बाद फिर एक इंटरव्यू उनका वायरल होता है जिसमें वो इच्छा जाहिर करते हैं, क्या मेरी बात राहुल गांधी से करवा सकते हो?
आपने सुना भी होगा, एक पत्रकार कहता है कि देख रहे हैं राहुल गांधी, आप बात कीजिए। हमारी टीम फिर जाती है उनको खोजने के लिए और वापस वो अपने परिवार के साथ राहुल गांधी जी से आते हैं। और आपको याद होगा, आपने वो वीडियो देखा भी होगा जिसमें रामेश्वर जी बड़ा मुस्कुराते हुए बड़ी तसल्ली से इस बात को कह रहे हैं कि आज हमारी लड़ाई भगवान से खत्म हो गई। तो राहुल जी पूछते हैं क्यों, क्या लड़ते थे भगवान से? बोले इसलिए लड़ता था कि इतना इतना मजलूम हमको क्यों पैदा किया, हमारा भूखा पेट कोई आता तो हमारे पीठ पे हाथ फेर देता तो कम से कम तसल्ली हो जाती, हमारी हमारी भूख मिट जाती सदैव सदैव के लिए। आप मिल गए, सब कुछ हमें मिल गया। अब ऐसा तो है नहीं कि राहुल गांधी जी से मिल गए उनके कष्ट सभी दूर हो गए, उनकी तकलीफें सभी दूर हो गई, लेकिन रामेश्वर जी को एक उम्मीद दिखाई दी, इस देश में कोई तो है जो राजनीति से ऊपर उठकर, जो चुनाव से ऊपर उठकर, जो वोट बैंक से ऊपर उठकर इंसान को इंसान समझने की कोशिश कर रहा है। इंसानियत के नाते वो रामेश्वर जी से मिले। अगर इस बात को ये भाजपा वाले या आरएसएस वाले तमाम लोग अगर इसको राजनीतिक चश्मे से देखते हैं, मैं समझता हूं हिंदुस्तान की जनता सब देख भी रही है और सब सुन भी रही है, तुम्हें सदियां माफ नहीं करेंगी, ये देश तो कभी नहीं करेगा, तुम्हें सदियां माफ नहीं करेंगी।
हमने इंडिया गेट पर पब्लिक रिव्यू के लिए गए थे, हमें वहाँ एक गरीब मिला, हमने उनसे ये बात कही कि राहुल गांधी के बारे में क्या सोचते हैं, वो जनता से मिल रहे हैं। उनका साफ कहना था कि ये जब चुनाव आता है तो ये हाथ जोड़ के हमारे पास आते हैं, चुनाव खत्म होते ही हमें दूर से ही भगा देते हैं, सिर्फ चुनाव के लिए ये सारी चीज़ें होती हैं।
मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं, जब CONGRESS की ही सरकार थी, राहुल गांधी वो शख्स है, तब CONGRESS के खिलाफ भी लड़ गए थे। आपको याद होगा जिस पर्चे की बार बार बात की जाती है, राहुल गांधी ने ऑर्डिनेंस फाड़ करके फेंक दिया था, तब तो CONGRESS की सरकार थी ना। वो एक ऐसे शख्स हैं जो गलत के खिलाफ लड़ना जानते हैं, सच के साथ खड़ा होना जानते हैं, और शुरू से लेकर आज तक एक ऐसा शख्स जिसको माँ की ले, माँ, जिसकी माता जी को लेकर के उसको कटघरे में खड़ा किया गया, जिसके पिताजी को लेकर के उसको कटघरे में खड़ा किया, जिसके दादाजी को लेकर के उसको कटघरे में खड़ा किया गया, तीनों शख्स जिन्होंने इस देश में मोहब्बत रहे, ये देश देश रहे, इस देश में इंसानियत कायम रहे, अपने शरीर के चीथड़े चीथड़े उड़वा दिए, देह का कतरा कतरा इस भूमि में मिला दिया, लेकिन इस देश के लिए ही तो लड़ते रहे। आज राहुल गांधी उसी विरासत को ही तो लेकर के आगे चल रहे हैं। आप बताइए मुझे, जब इन्होंने सांसदी का पद छीना, पूरे हिंदुस्तान की जनता ने क्या जवाब दिया इनको कि आपने गलत किया? और मैंने कई बार इस बात को कहा है कि सत्य में बहुत ताकत होती है, सत्य की ताकत बहुत मजबूत होती है, झूठ के पांव बहुत छोटे होते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने वही किया, उसने निचली अदालतों को तल्ख टिप्पणी सुनाते हुए निचली अदालतों से ये पूछा कि आपने किसके कहने पर एक ऐसे केस में राहुल गांधी को मैक्सिमम सजा सुनाई जिस केस में आज तक किसी को सजा नहीं हुई हिंदुस्तान में।
फैसला क्या निकल करके आया? लेकिन फिर भी राहुल गांधी जब सदन से निकल गए, तुमको कोसा नहीं। उन्होंने धन्यवाद किया हिंदुस्तान की जनता को कि जिस जनता की मदद से, जिस जनता के समर्थन से 19 साल तक तकरीबन मैं सांसद रहा, देश की जनता ने मुझे बनाया है, मैं देश की जनता के लिए आगे खड़ा हूँ, मैं देश की जनता की लड़ाई लड़ रहा हूँ, मेरे पास घर रहे न रहे, मेरे पास सांसदी रहे न रहे, मैं रहूँ न रहूँ, ये देश रहना चाहिए। ये शब्द किसके थे? राहुल गांधी के। नरेंद्र MODI के क्या शब्द हैं? भाजपा वालों के क्या शब्द है? ये देश रहे चाहे मिट जाए, ये जनता रहे चाहे मिट जाए, मैं रहना चाहूँ, मेरी सत्ता कायम रहे, मेरी कुर्सी कायम रहे, चाहे विधायक खरीदने पड़े, चाहे सांसद खरीदने पड़े, चाहे हमें संसद का गला घोटना पड़े, चाहे संसद म्यूट कर देनी पड़े, देश की आवाज़ बंद कर देनी पड़े, हमारी आवाज़ मतलब मेरे मन की आवाज़ पहुंचती रहे, चाहे जन की आवाज़ पहुंचे चाहे नहीं पहुंचे, वो घुट घुट करके मर जाएं। तो क्या बात कर रहे हैं आप? देश की जनता बहुत अच्छी तरीके से जानती है कौन देश के साथ है और कौन देश के खिलाफ है।
हम्म। MODI जी कह रहे हैं आएंगे फिर हम ही कांग्रेस वाले।
अब आप देखो, आज तक आपने कोई भी भारत के इतिहास में कोई भी ऐसा प्रधानमंत्री देखा हो जिसने लाल किले की प्राचीर पर खड़े होकर के चुनावी बुगुल फीका हो? आज तक कभी किसी प्रधानमंत्री के भाषण में ये जिक्र सुना है आपने कि मैं ही आऊंगा? ये नरेंद्र MODI नहीं बोल रहे थे, ये उनका अहंकार बोल रहा था,
वो मदद मांग रहे थे लाल किले से।
वो अहंकार उनका बोल रहा था। और इसीलिए तो आज मैं कहता हूं कि जब रोम जल रहा था तो नीरो बंसी बजा रहा था, मणिपुर जलता रहा, प्रधानमंत्री के मुंह से मणिपुर का मां तक निकला। इस देश की सबसे होनहार बेटियां जिन्होंने इस देश को कितनी बार गौरवान्वित महसूस करवाया, इस देश के तिरंगे को विदेशी सरजमी पर कितनी बार शान से लहराया, सैंतीस दिनों तक JANTAR MANTAR की सड़कों पर संघर्ष करती रही, न्याय की गुहार लगाती रही, भीख मांगती रही। लेकिन जिस दिन आपने इस देश की पंचायत जिसमें इस देश के भविष्य की दिशा और दशा तय होती है, जिस दिन आपने उसका उद्घाटन किया, उसी दिन देश की सबसे होनहार बेटियों को तिरंगे के साथ अपने पांव के नीचे कुचलने का काम किया। आप बोले उस पर कुछ? बृजभूषण के खिलाफ आपने लिया एक्शन कुछ? नहीं लिया। क्या इस देश ने देखा नहीं कुछ? सब देखा इस देश ने, सब देख रहा है ये देश। और इसीलिए मैं कहता हूं कि जो तानाशाह की राह पर चलता है, जो हिटलर शाही की राह पर चलता है, उसे कुछ दिखाई नहीं देता, वो अंधा हो जाता है, उसे सिर्फ मैं दिखाई देता है। जैसे कि वो लाल किले की प्राचीर पर खड़े होकर के कह रहे थे मैं आऊंगा। अब समय आ गया है अहंकार का टूटने का। रावण का भी अहंकार नहीं चला जब उसने अपने आप को स्वयंभू समझ लिया, चराचर प्रकृति से, ब्रह्मांड से अपने आप को ऊपर ऊपर समझ लिया, उसका भी विनाश हो गया।
लेकिन प्रधानमंत्री जो है वो कह रहे हैं कि अब मणिपुर में जो है शांति बहाल हो रही है।
कितनी बार गए मणिपुर?
क्या किया मणिपुर के लिए आपने? आज प्रधानमंत्री जी से एक सवाल मैं पूछता हूं, तकरीबन सौ दिन से ज्यादा हो गए मणिपुर को जलते हुए, सौ दिन से ज्यादा। एक सीमा रेखा खींची, असम राइफल्स वहां बैठी हुई है बीच में डिवाइडर बन करके, दो हिस्सों में मणिपुर बट गया। आपका मुख्यमंत्री वहां का मेतई समुदाय से आता है, मेतई समुदाय का मुख्यमंत्री जिसकी वजह से वहां पर हिंसा भड़की, आपने मुख्य, मुख्यमंत्री से इस्तीफा मांगा? जिन लोगों ने महिलाओं के साथ बर्बरता की, जिसकी पुष्टि आपके मुख्यमंत्री ने की, डबल इंजन की सरकार में की, आपने उसके खिलाफ कोई एक्शन लिया? एक ऐसा शख्स, अभी तो राहुल गांधी की सदस्यता बहाल हो गई, अभी तो वो संसद में भी जा रहे हैं, लेकिन जब उनके पास सांसदी नहीं थी, कोई पद नहीं था संवैधानिक, तब भी वो व्यक्ति वहां पर मोहब्बत का पाठ पढ़ाने के लिए खड़ा था। आप बात करते हैं कि मणिपुर में शांति बहाल हो गई, आप तो चाहते थे मणिपुर जले।
कह रहे हैं, कह रहे राहुल गांधी के मोहब्बत के दुकान में सब चाइनीज सामान भरा है।
देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI इतना डर गए हैं, इतना खौफ खाते हैं राहुल गांधी से। और आज मैं आपको बताता हूं कि राहुल गांधी के मुंह से इस देश के प्रति एक भी शब्द निकलता है तो 18-18 घंटे काम करने वाला प्रधानमंत्री 24 घंटे सो नहीं पाता। ये हैसियत और ताकत है राहुल गांधी की वर्तमान हिंदुस्तान में। आप सोचिए इस बात को, जब वो आपके कंपटीशन में नहीं है, प्रधानमंत्री ऐसा कहते हैं कि जब आपके कंपटीशन में नहीं है, जब CONGRESS आपको हरा नहीं सकती है, तो क्यों 24 घंटे आप CONGRESS CONGRESS CONGRESS, क्यों 24 घंटे राहुल गांधी राहुल गांधी, क्यों 24 घंटे सोनिया गांधी सोनिया गांधी, क्यों 24 घंटे नेहरू नेहरू याद आते हैं आपको? अरे ये ड्रामा करना बंद कीजिए भाई। ये देश यदि अपनी सराखों पर बैठाना जानता है तो अपनी सराखों से उतारना भी जानता है। और इसीलिए मैं एक नारे के साथ कहता हूं कि बहुत हुई जुमलों की मार, 2024 में बदल दो ये सरकार।
तो एक संदेश दिया इन्होंने और देश में जो है INDIA एनडीए दोनों में एक सवाल चल रहा है कि आने वाले समय में कौन होगा पीएम का चेहरा, राहुल या फिर वापस से MODI. आने वाले 2024 में लोकसभा चुनाव होने वाला है। INDIA वर्सेस एनडीए एक बड़ा सवाल है कि कौन आएगा इस बार, क्योंकि राहुल गांधी की जिस तरीके से पदयात्रा रही है और जिस तरीके से अब राहुल गांधी निकलकर जनता के सामने आ रहे हैं, तो पीएम MODI का और राहुल गांधी में एक बड़ा सवाल बनता हुआ दिखाई दे रहा है। बाकी तय आपको करना है, आपकी प्रतिक्रिया हमारे लिए बेहद ज़रूरी है। कैमरामैन तौहीद के साथ ब्यूटी गिरी, JANHit AWAZ.